नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार। आज एक दिलचस्प खबर है जो बतलाती है कि टेक्नोलॉजी ने लोगों की ज़िंदगी को किस तरह बदल दिया है, किस हद तक बदल दिया है। कल मेरे शहर में चार लोग गिरफ्तार हुए हैं। गिरफ्तार इसलिए हुए कि यूट्यूब देखकर उन्होंने शराब बनाना सीखा, शराब बनाई, उसको बोतल में बंद करके बेच रहे थे। उनके घर वालों से कोई पूछेगा तो घर वाले बतलाएंगे कि साहब सरकार उनको नापसंद करती थी इसलिए गिरफ्तार हुए। क्यों नापसंद करती थी? क्योंकि सरकार को कंपटीशन पसंद नहीं है। क्यों पसंद नहीं है? कि सरकार ने छत्तीसगढ़ में शराब के कारोबार पर एकाधिकार रखा हुआ है और कोई दूसरा शराब बनाकर बेच रहा है तो सरकार उसको बर्दाश्त नहीं कर सकी, इसलिए हमारे घर के लोगों को सरकार ने गिरफ्तार कर दिया है। लेकिन आप सोचिए टेक्नोलॉजी की सहूलियत कितनी हो गई है कि कम पढ़े लिखे लोग जिनकी जानकारी भी अध कचरा है वो भी यूट्यूब देख के घर पर शराब बना ले रहे हैं और सरकारी शराब के मुकाबले बाज़ार में बेच रहे हैं, बिक रही है, शराब के साथ पकड़ा गए, गिरफ्तार हो गए। एक दूसरा किस्सा मैं आपको बतलाता हूँ, थोड़ा पुराना है वो। महाराष्ट्र में एक बेरोजगार लड़का था, माँ बाप मर गए थे, लॉकडाउन वगैरह में बेरोजगारी आ गई थी, उसके पास किराया भी नहीं था मकान का, इधर उधर भटकते रहता था। उसने यूट्यूब देखकर बम बनाना सीखा, यूट्यूब देखकर बम बनाना सीखा। मैं आपको सावधान कर दे रहा हूँ कि आप ऐसी हरकत कोई मत करना, क्योंकि आप जिन कीवर्ड से सर्च भी करेंगे यूट्यूब पे, वो कीवर्ड आपके नाम के साथ दर्ज हो जाते हैं ज़िंदगी भर के लिए। बाद में किसी वजह से आपके पास अगर कोई पहुंचेंगे तो आपके नाम के साथ वो कीवर्ड मिलेंगे कि इसने बम बनाना सीखा था। तो खैर, नागपुर में इस लड़के ने बम बनाना सीखा, अपने हिसाब से एक बम बना भी लिया। जब बम बना लिया तो डर गया खुद ही उससे। डर के उसने जाके पुलिस थाने में बम जमा करा दिया और कहा कि मैंने गलती से ये बम बना लिया था। उसके बाद पुलिस ने उसको गिरफ्तार किया, जांच वगैरह हुई, आगे कार्रवाई जो भी हुई होगी। एक खबर है मेरे पास एक भरोसेमंद अखबार की कि यूट्यूब देखकर उसने बम बना लिया।
ऐसे ही मैं बतलाऊं आपको, कुछ लोगों ने मेरे आसपास कत्ल किया इस तरह से, यूट्यूब पर देखकर, किसी टीवी चैनल को देखकर, किसी क्राइम सीरियल को देखकर कत्ल किया और बतलाया बाद में पूछताछ में कि हमने फलाने यूट्यूब चैनल पर इसको देखकर ये सीखा है। मैं आपको यूट्यूब से जुड़ी हुई सबसे दिलचस्प और सबसे दर्दनाक एक खबर बताना चाहता हूँ। केरल के एक पत्रकार दोस्त हैं मेरे, उन्होंने मुझको ये जानकारी भेजी। केरल के एक सबसे विश्वसनीय वेबसाइट से मैंने इसको देखा, पढ़ा। वहाँ पर एक मुस्लिम व्यक्ति है जिसके तीन बच्चे हैं पहले से, चौथा बच्चा होने वाला था। केरल में भी जैसे हमारे यहाँ मितानिन है, छत्तीसगढ़ में दूसरे प्रदेशों में आशा नाम की स्वास्थ्य कार्यकर्ता है, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता, वहाँ भी है। तीन बच्चे ऑपरेशन से हुए थे इस महिला के, लेकिन चौथे बच्चे की जब बारी आई और उनके घर पे आशा स्वास्थ्य कार्यकर्ता पहुंची कि अस्पताल चलो जांच कराने के लिए, तो उसके पति ने कहा कि नहीं, हमको जांच नहीं कराना है, हम घर में ही डिलीवरी कराएंगे, घर पे ही जचकी कराएंगे। बहुत समझाया लोगों ने, केरल पढ़ी लिखी जगह है, बहुत समझाया। तो ये जो मुस्लिम व्यक्ति था, इसकी पहली एक पत्नी थी, उससे जो लड़की थी वो एक्यूपंक्चर का कोर्स कर रही थी। तो उस लड़की ने अपनी इस सौतेली माँ को इसकी डिलीवरी के समय एक्यूपंक्चर से उसका इलाज चालू किया और इस आदमी ने, जिसके तीन बच्चे थे, तीनों सिजेरियन थे, ऑपरेशन से हुए थे अस्पताल में, चौथे बच्चे के लिए ये तय किया कि घर पे ही हम जचकी करेंगे। यूट्यूब देखकर सीखना चालू किया कि घर पर डिलीवरी कैसे करवाई जाए। महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो है वो गई, जाके अस्पताल में डॉक्टर को बताया, डॉक्टर इनके घर पहुंचा, समझाया कि भाई ऐसा मत करो, ये यूट्यूब वगैरह देख के घर में डिलीवरी नहीं करवा सकते, आप अस्पताल चलो, अस्पताल में आपके तीन बच्चे हुए हैं, ये चौथा भी अस्पताल में होगा। बहुत समझाया। इस आदमी ने जो शब्द इस्तेमाल हुआ है, मिसबिहेव करके, बदतमीजी करके, बदसलूकी करके उन लोगों को भगा दिया। डॉक्टर को और स्वास्थ्य कार्यकर्ता को कहा कि मत आना हमारे यहाँ, हम खुद ही करेंगे डिलीवरी। इस आदमी ने अपनी एक्यूपंक्चर सीख रही पहली पत्नी की बेटी के साथ मिलकर अपनी पत्नी का यूट्यूब देखकर डिलीवरी करवाई घर पर।
बच्चे की भी मौत हो गई, पत्नी की भी मौत हो गई, जच्चा बच्चा दोनों खत्म हो गए। यूट्यूब देखकर कभी भी इस किस्म का एडवेंचर मत कीजिए। यूट्यूब पे ये भी उपलब्ध है, कई देशों में हो सकता है कि लोग घर पे डिलीवरी करवाते हों, लेकिन ये खतरनाक है ये काम। दोनों की मौत हो गई। अब आप सोचिए, ये आदमी जो है ये एक यूट्यूब वीडियो के साथ बैठा हुआ है, इसकी बेटी एक्यूपंक्चर सीख रही है, अपने अधकचरे ज्ञान के साथ बैठी हुई है, और जो दूसरी बीवी है उसकी वो तीन बच्चों को छोड़ के गुजर गई है। क्या करे सरकार? किसी प्रदेश की सरकार उसके घर जाके बार-बार समझा रही थी कि आप चलो अस्पताल चलो, वहाँ पे डिलीवरी होगी। जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता है महिला, उसको भी कुछ पैसा मिलता है, यहाँ भी मिलता है मितानिन को, आशा वर्कर जहाँ पे हैं जिन प्रदेशों में, उनको भी मिलता है कुछ पैसा, 100-200 रुपया मिलता होगा एक गर्भवती महिला को ले जाने का। इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी कहते हैं, अस्पताल में डिलीवरी के लिए, ताकि जच्चा बच्चा सुरक्षित रहे। केरल जैसे पढ़े लिखे राज्य में इसको डेढ़ होशियार कहते हैं हम लोगों की जुबान में, कि इस आदमी के हाथ में यूट्यूब क्या लग गया, ये डॉक्टर बन गया, अपने घर में अपनी पत्नी को, बच्चे को, दोनों को मार डाला इस तरह से डिलीवरी करवाते हुए। कभी मत कीजिएगा ऐसा। ये आज की जितने मिसाल मैं दे रहा हूँ उसका सबसे भयानक मामला है ये। कितने तरह की चीज़ें हो रही हैं यूट्यूब पर देख देख कर, जिसको अंग्रेज़ी में डू इट योरसेल्फ कहते हैं, खुद ही करें। ये आमतौर पे इस्तेमाल होता था, आप अपने घर में स्टूल बना लें उसके लिए है, घर में नल सुधार लें उसके लिए है, डू इट योरसेल्फ. आपको कोई एग्जॉस्ट फैन लगाना है तो खुद लगा लें, कोई सिंक फिट करना है तो कर लें, इन सब के लिए डू इट योरसेल्फ रहता था। ऐसी किट आती थी पहले बाज़ार में। अब लोग बम बना रहे हैं, दारू बना रहे हैं, कत्ल कर रहे हैं यूट्यूब पे देख कर सीख कर। दुनिया के कई देशों में ये चल रहा है। अमेरिका जैसे देश में जहां हर कुछ दिनों में लोग बंदूक से कई कई लोगों को मार डालते हैं, बहुत सारे ऐसे शूट आउट होते हैं वहाँ पर। वहाँ पे लोग बतलाते हैं कि उन्होंने यूट्यूब देखकर सीखा था, यूट्यूब देखकर हमले की आइडिया मिली, यूट्यूब देखकर पता लगाया। तो टेक्नोलॉजी जो है वो कहाँ से कहाँ ले गई है, इसको देखिए। लेकिन सब कुछ बुरा ही होता हो ऐसा नहीं है। यूट्यूब देखकर बहुत से अच्छे काम भी होते हैं। मेरे पास आज ही एक रिपोर्ट आई है, इस रिपोर्ट को आपको बतलाता हूँ मैं।
ये रिपोर्ट जो है जम्मू के पास की पुंछ ज़िले की, इसका नाम आपने सुना होगा, कश्मीर की खबरों में आता था। अब जम्मू अलग हो गया है। वहाँ के पुंछ ज़िले का एक गांव है, वहाँ मुस्लिम परिवार है बहुत सारे। उसमें से एक फरहीन कौसर, आफरीन बतूल, सिफत कोहली, ऐसी लड़कियां हैं। ये ग्यारहवीं कक्षा की छात्रा है फरहीन कौसर। इसके पिता दर्जी थे और अपने इलाके के जाने माने दर्जी थे। तो इस लड़की ने अपने पिता से सिलाई का काम सीखा और यूट्यूब से नई नई डिज़ाइन और नए नए पैटर्न कपड़ों के वो सीखा। अब उनका काम, पिता का काम जो है पुराने स्टाइल का था, लेकिन अपने इलाके में जाना माना था। लड़की ने उस काम को आगे बढ़ाया, एक साल अपने पिता से और यूट्यूब से दोनों से सीखा और अब वो बड़े उत्साह के साथ अपने पिता के कारोबार को आगे बढ़ा रही है। परंपरागत काम पिता से सीखा, नई डिज़ाइनें, नए फैशन इनको यूट्यूब से सीखा, दोनों को सीख कर वो काम को आगे बढ़ा रही है। यानी डिजिटल तकनीक से महिला का आर्थिक सशक्तिकरण किस तरह हो सकता है घर बैठे, ये इसकी एक मिसाल है। एक दूसरी मिसाल इसी रिपोर्ट में है। यह है 16 साल की आफरीन बतूल है जो दसवीं कक्षा में पढ़ रही है। उसने यूट्यूब से मेहंदी लगाने की कला सीखी, बहुत सारे मेहंदी कलाकारों के वीडियो मिले और उसने देख देख कर सीखा, देख देख कर सीखा। अब हालत यह है कि उनके गांव में, कस्बे में कहीं भी अगर शादी होती है तो दुल्हन को मेहंदी लगाने के लिए आफरीन को बुलाया जाता है। 16 साल की है, स्वरोजगार, मेहंदी लगाकर कोई लंबा चौड़ा पूंजी निवेश भी नहीं, किसी ट्रेनिंग स्कूल नहीं गई। और हालत यह है कि एक बार में मेहंदी लगाने के लिए, दुल्हन को मेहंदी लगाने के लिए ढाई से तीन हज़ार रुपये उसको मिलते हैं। अपने गांव के आसपास दूसरे गांव में भी उसको बुलाने लगे हैं लोग, इतना अच्छा मेहंदी लगाना सीख लिए। अब मुझको ये बतलाइए, जो लोग रोते रहते हैं, झींकते रहते हैं कि उनके पास रोज़गार नहीं है, सरकारी नौकरी नहीं है, उम्र निकले जा रही है, पढ़ाई पूरी नहीं है, मार्कशीट नहीं मिली है, इन सब से परे इन लड़कियों ने खुद ने ये काम सीखा, खुद ने ये काम किया। ये दूसरी मिसाल थी। मैं एक मिसाल और देता हूँ। 20 साल की सिफत कोहली, ये भी उसी इलाके, जम्मू इलाके की रहने वाली है।
उसने इंटरनेट और सोशल मीडिया पर एक दिन स्क्रॉल करते हुए, सर्फ करते हुए एक मेकअप कलाकार का काम देखा। एक ऑनलाइन कोर्स उसने ज्वाइन कर लिया। छः महीने तक उसने कोर्स सीखा ऑनलाइन घर बैठे और एक साल तक प्रैक्टिस की मेकअप करने की। आज हालत यह है कि वो अपने इलाके में बहुत अच्छी मेकअप आर्टिस्ट के रूप में उसकी शोहरत हो गई है। उसको शादी ब्याह में दुल्हनों के लिए या शादी में दूसरी घर की दूसरी महिलाओं के मेकअप के लिए बुलाया जाता है। आसपास के गांव तक वो जाती है और कॉलेज भी पढ़ाई कर रही है। मेकअप करके जो कमाई करती है उससे अपनी पढ़ाई लिखाई और दूसरी चीज़ों पर खर्च करती है वो। ये एक रिपोर्ट है जिसमें ऐसी बहुत सारी मिसालें हैं। मैं इसी बात को लेकर आपके बीच आया हूँ कि YouTube पर दुनिया की अच्छी से अच्छी और बुरी से बुरी चीज़ें मौजूद हैं। आप चाहें तो अपनी पूरी ज़िंदगी का वक्त जो है YouTube पर फालतू की चीज़ों को देखने में लगाते रहें, और नहीं तो आप कोई अच्छा काम करके YouTube से सीख कर उस काम को कर भी सकते हैं, कर भी सकती हैं, या खुद YouTube पर कोई चैनल खोलकर उस पर अंधाधुंध आगे बढ़ सकते हैं। मुझको छत्तीसगढ़ के एक गांव के बारे में एक जानकार ने बतलाया। वहाँ पर एक लड़का है, वो बहुत ऑर्डिनरी मोबाइल फ़ोन के कैमरे से ही वो छोटे-छोटे खिलौनों का कुछ वीडियो बनाता है और उसका एक-एक वीडियो 8 लाख, 10 लाख, 15 लाख बार देखा जाता है। उसको लाखों रुपए की कमाई हो रही है छोटे-छोटे खिलौनों के वीडियो। और उसके वीडियो सबसे ज़्यादा कहाँ चल रहे हैं जानते हैं? चीन में, जहाँ के लोग न छत्तीसगढ़ी समझते न हिंदी समझते। वो लड़का गांव का लड़का है, शायद अंग्रेज़ी जानता नहीं होगा। लाखों लोग, 10-10 लाख लोग उसके वीडियो देख रहे हैं, लाखों रुपए महीने उसको मिल रहे हैं। छोटे-छोटे खिलौनों से वो वीडियो बना लेता है, यूट्यूब पर अपलोड कर रहा है और पैसा कमा रहा है। वो कोई बहस नहीं कर रहा है, कोई डिबेट नहीं कर रहा है। जैसा कभी-कभी भूले भटके मैं किसी दोस्त के जोर ज़बरदस्ती से किसी बहस में शामिल हो जाता हूँ, फिर बाद में मुझको अफसोस भी होता है कि बहुत सारी बहसें आज की ऐसी मशहूर हैं या कामयाब हैं जो किसी एक किस्म के एजेंडा को लेकर चलती हैं कि आप या तो मोदी के खिलाफ हो जाएं या मोदी के पक्ष में हो जाएं। दो में से कोई एक खेमा आप ज्वाइन कर लें, किसी एक गुट में चले जाएं तो आपके दर्शक बहुत हैं।
लेकिन अगर आप ईमानदारी से कोई बात करना चाहें, बिना किसी का प्रोपोगंडा किए हुए, बिना किसी को आगे बढ़ाए हुए अगर आप करना चाहें तो आपका बहुत कम स्कोप है। लेकिन ये तो राजनीति की बात है, मैं राजनीति से परे की और दुतरफा बात कर रहा हूँ। आप YouTube पर कैसे जा सकते हैं, कैसे काम कर सकते हैं, ये तो एक हुआ जिसकी कि एक मिसाल मैंने आपको दी। मुझको ये पता लगा है कि छत्तीसगढ़ी फिल्म और संगीत का कारोबार इतना बड़ा हो गया है कि छत्तीसगढ़ में दर्जनों यूट्यूबर जो हैं लाखों रुपया कमा रहे हैं, लाखों रुपए कमा रहे हैं। उनके दर्शक, उनके श्रोता इतने बढ़ गए हैं, एक एक गाना उनका दस दस बीस बीस लाख बार देखा जा रहा है। बहुत मामूली सी लागत से एक किसी ऐसे यूट्यूबर से मैंने बात की थी, उसने कुल पच्चीस तीस हजार में एक गाना पूरा का पूरा शूट कर लिया था, वीडियो शूट कर लिया था उसका। कई ऐसे लोग हैं जो घर में खाना पकाना उसका वीडियो डालते हैं, वो वीडियो लाखों में देखा जाता है। मुझको लग रहा है कि टेक्नोलॉजी और फ्री की टेक्नोलॉजी है, यूट्यूब आपसे एक रुपया भी नहीं लेता। मैं यूट्यूब को बढ़ावा नहीं दे रहा हूँ, लेकिन बतला रहा हूँ मैं काम की संभावनाएं कहाँ कहाँ पे हैं। ये मुफ्त की टेक्नोलॉजी है, मुफ्त का प्लेटफॉर्म है, आप जो चाहें कर सकते हैं, उसको यूट्यूब पे डाल सकते हैं, उसको लोग देखेंगे तो आपको पैसा मिलेगा। तो आपको ये सोचना है कि आप यूट्यूब से ही सीख सकते हैं मुफ्त के वीडियो देखकर कि मैं अपना यूट्यूब चैनल कैसे बनाऊं, मैं सबसे ज़्यादा कामयाब यूट्यूब चैनल किन विषयों के हैं। दारू बनाने का मत देखिएगा, गैर कानूनी काम है। बम मत बनाइएगा, गैर कानूनी काम है। कत्ल वतल और इस तरह के ब्लैकमेल करने का काम मत कीजिएगा, वो भी अवेलेबल होगा यूट्यूब पे, फंस जाएंगे, ये सारे सबूत आपके खिलाफ काम आएंगे। अच्छा काम करना सीखिए, अच्छा काम कीजिए और खूब सारा पैसा भी मिलता है, खूब सारी शोहरत भी मिलती है। आपको ये देखना है कि यूट्यूब पर मांग किस तरह के चीज़ों की है। मुझको छत्तीसगढ़ के एक किसी स्टार्टअप के जो नया-नया कारोबार चालू करते हैं, उसके किसी एक नौजवान का किसी ने यूट्यूब का लिंक भेजा, नाम मैं अभी भूल रहा हूँ, उसको हर वीडियो को लाखों लोग देख रहे हैं, पाँच लाख दस लाख लोग देख रहे हैं हर वीडियो को, और वो केवल फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट कैसा किया जाए इसके बारे में बात करते हैं। कुछ दसियों लाख लोग फॉलो कर रहे हैं, लाखों लोग एक एक वीडियो को देख रहे हैं, लाखों रुपया भी मिल रहा होगा। तो मैं आज दो तीन तरह की चीज़ों की मिसाल लेकर आपके बीच हूँ। ऐसा मत कीजिएगा कभी कि किसी को ब्लैकमेल करें, किसी की आ, फ़ोटो को कैसे वायरल किया जाए, किसी की ऑप्सीन अश्लील नंगी फ़ोटो को, वीडियो को कैसे वायरल किया जाए, इसकी भी टेक्निक होगी यूट्यूब पे। मैंने अभी सर्च की नहीं है, होगी, लेकिन उस पर मत जाइएगा। दारू भी मत बनाइए उसको देखकर, कत्ल भी मत कीजिए उसको देखकर, बम भी मत बनाइए उसको देखकर, लेकिन उस पर बहुत सारी चीज़ें सीखने का मौका है। आप घर पे रहने वाली महिला हैं तो भी आप सीख सकती हैं खाना पकाना, मेहंदी, गृह सज्जा, अंग्रेज़ी बोलना। मुझको अंग्रेज़ी बोलना बड़ा महत्वपूर्ण लगता है। आप यूट्यूब से अंग्रेज़ी बोलने के बहुत सारे वीडियो देख सकते हैं, मुफ्त में देख सकते हैं, सीख सकते हैं उससे। सोच के देखिएगा, हजारों किस्म के काम वहाँ पर आप सीख सकते हैं, ऑनलाइन उसको आप बेच सकते हैं। मुझको अभी कोई मिले, उन्होंने कहा कि उनकी पत्नी जो है छत्तीसगढ़ के हैंडलूम के कपड़े उसको ले रही हैं लोगों से, बुनकर लोगों से, उनको इंटरनेट पर डालकर उसको सेल कर रही हैं। और जिस दिन वो मुझको बतला रहे थे उस दिन उन्होंने मुझको कहा कि आज सुबह से अभी तक चालीस हज़ार की बिक्री उनकी हो चुकी है। अब तो छेना भी बिक रहा है, कंडा छेना जो गोबर से बनता है वो भी बिक रहा है इंटरनेट पर। तो मैं आज ये जुर्म की बात से तो मैंने शुरू किया था, बम की बात पे मैं आया था। ऐसी और भी कुछ खबरें होंगी यूट्यूब से जुड़ी हुई। आप सोच के देखिएगा आपकी ज़िंदगी को बेहतर कैसे बना सकता है यूट्यूब। मुफ्त का प्लेटफॉर्म है, पैसा नहीं लगता है। सोच के देखिएगा। आपको अच्छा लगे तो हमारा ये वीडियो अपने दोस्तों को भी भेजिएगा कि वो भी ढूंढें उनको क्या सीखना है, उनको क्या करना है, उसमें यूट्यूब पे क्या मदद मिल सकती है, क्या संभावनाएं हैं। देखिएगा, आपको हमारी ये बात अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, इसके लिंक दोस्तों को भेजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और चलते चलते एक छोटी सी सलाह कि अगर आप दोपहिया चलाते हैं या उस पर बैठते हैं पीछे तो हेलमेट लगा कर रखिए, उसका बेल्ट लगा कर रखिए। किसी हादसे की हालत में इसी से आपकी जान बचती है। कल की खबर है, दो लोग फिर मारे गए हैं। मुझको किसी भी दिन पुरानी खबर इस्तेमाल नहीं करना पड़ता इस चेतावनी के लिए। हर दिन छत्तीसगढ़ में एक, दो, तीन, चार लोग दोपहिए वाले मारे जा रहे हैं। हर एक की खबर नहीं आती है, लेकिन कुछ न कुछ मौतों की खबर तो आती ही है। सावधान रहिए, हेलमेट ट्रैफिक पुलिस के लिए नहीं है, हेलमेट आपकी ज़िंदगी बचाने के लिए है। आप ट्रैफिक पुलिस को बेवकूफ़ बनाकर निकल सकते हैं, ऐसा आपको लग सकता है। यमराज भैंसे पे आता है, उसको बेवकूफ़ बनाना आसान नहीं रहता। ये सोच के हेलमेट लगाइए। फिर मिलते हैं।